हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। वर्कशीट हम आज के सॉल्व करेंगे क्लास एट की साइंस की। डेट है यहाँ पर तेरह बारह दो हज़ार इक्कीस, अध्याय है पाँचवा, टॉपिक है कोयला और पेट्रोलियम। तो यहाँ पर कुल तीन वर्कशीट्स आई हैं, जिसमें से मैं आपको एक वर्कशीट्स को सॉल्व करवा रही हूँ। इसके आगे दो वर्कशीट्स भी मैं नेक्स्ट वीडियो में डालने वाली हूँ, तो प्लीज़ चैनल पर बने रहिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इस वर्कशीट के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एक है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। वायु डैश प्राकृतिक संसाधन है, तो यहाँ लिखना है नवीकरणीय। दूसरा है, कोयला वायु में जलने पर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्राप्त होती है। कोलतार एक अप्रिय गंध वाला तरल गाढ़ा द्रव होता है। ठीक है, ये तो था पहला क्वेश्चन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दूसरा है, प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं। तीसरा है, जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं। चौथा है, कोयले का निर्माण कैसे हुआ। पांचवा है, कार्बनीकरण किसे कहते हैं। छठा है, कोलतार का प्रयोग कहाँ किया जाता है। और सातवां है, नेफ्थलीन की गोली किससे प्राप्त की जाती है। तो ये जो पीछे के छह प्रश्न हैं, इनके उत्तर मैं बारी बारी से बताऊंगी, तो बने रहिएगा चैनल पे। तो देखिए यहाँ पर इसके आंसर देखते हैं हम। पहला है प्राकृतिक संसाधन। तो प्राकृतिक संसाधन वे संसाधन हैं जो मानव जाति के कार्यों के बिना मौजूद हैं। दूसरे शब्दों में वो प्राकृतिक पदार्थ जो अपने अपक्षकृत मूल प्राकृतिक रूप में मूल्यवान माने जाते हैं, उन्हें प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। इन सभी मूल्यवान संसाधनों के विशेषताओं में चुंबकीय, गुरुत्वीय, विद्युतीय गुण या बल आदि शामिल हैं। तो ये प्राकृतिक संसाधन हो गया। अगला है जीवाश्म ईंधन। तो जीवाश्म ईंधन एक प्रकार का कई वर्ष पहले बना प्राकृतिक ईंधन है। यह लगभग पैंसठ करोड़ वर्ष पूर्व जीवों के जल कर उच्च दाब और ताप में दबने से हुई हुए हैं। यह ईंधन पेट्रोल, डीजल, घासलेट आदि के रूप में होता है। इसका उपयोग वाहन चलाने, खाना पकाने, रोशनी करने आदि में किया जाता है। नेक्स्ट है जीवाश्म ईंधन। ये जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर है। फर्स्ट हो गया रिक्त स्थान, दूसरा हो गया था हमारा प्राकृतिक संसाधन, तीसरा हो गया था जीवाश्म ईंधन। और अगला क्वेश्चन है, करोड़ों साल पहले पृथ्वी पर होने वाली प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप, बाढ़, ज्वालामुखी का निकलना, आकाश में बिजली का गिरना आदि घटनाओं के कारण पृथ्वी पर उपस्थित पेड़ पौधे जमीन के अंदर दब गए, जिस कारण कोयले का निर्माण होता है। तो कोयले का निर्माण कैसे होता है, तो ये इसका उत्तर हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बनीकरण किसे कहते हैं। तो इसका आंसर होगा मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। अगला देखते हैं, कोलतार वास्तव में फिनॉल, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बनों तथा हेटेरोसाइक्लिक यौगिकों का मिश्रण होता है। कोलतार का उपयोग बॉयलरों को गर्म करने, साबुन, शैम्पू आदि एवं पक्की सड़कें बनाने में होता है। तो ये कोलतार वाले प्रश्न का आंसर हो गया है। नेक्स्ट है नेफ्थलीन। तो नेफ्थलीन कोयले के कार्बनीकरण से अनेक उत्पाद बनते हैं, जिनमें एक उत्पाद है अलकतरा। इसमें एक महत्वपूर्ण कार्बनिक यौगिक नेफ्थलीन रहता है। कोयला गैस में अलकतरा अपद्रव के रूप में रहता है और इसको दूर करना आवश्यक समझा जाता है। तो यहाँ पर ये हमने देख लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात प्रश्नों के आंसर। तो यहाँ पर सात प्रश्नों के आंसर हमने देख लिए हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में।